दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया की 5 सबसे खतरनाग जानवरों के बारे में बताने वाला हूँ और इन जानवरों को देखकर आपके होस उड़ जाएंगे क्योंकि इनके जैसे आप जानवर कभी नहीं देखे होंगे और इन जानवरों को आकार नामा देखकर आप पूरी तरह से चौक जाएंगे क्या सच में या जानवर ऐसे कर सकते हैं तो इसलिए वीडियो को लास तक पुरा जरूर देखना लेकिन दोस्तो वीडियो सुरू करने इस पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है प्लीज यारे वीडियो को लाइक कर देना सेयर कर देना और आप हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब जरूर करना क्योंकि आगे भी बहुत इंटेस्टिर वीडियो आपको मिलने वाली है तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं नंबर एकपर सिकाड़स दोस्तो या जानवर करीब 17 साल जमीन के अंदर रहने के बाद अपनी भूझ मिटाने के लिए जमीन से बहार निकलते हैं ताकि वो अपना भोजन कर सकें और अपनी भूझ मिटा सकें और जब यह रास्टे पर चलते हैं तो इनके पंकों से आवाज भी निकलती है दोस्तो हमारी पिर्थभी पर साप की अनेक परजादियां पाई जाती हैं और उन्ही सांपों में से यह सांप स्नेक है दोस्तो आप सोच रहे होंगे की यह सांप अपनी पूच को कियो निगल लेते हैं तो दोस्तो हमारी आपको जानकारी के लिए बता दू की सांप ठंडे खून वाले जानवर होते हैं और इसी वज़ासे वह अपने सरीर के टमपरेचर को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और इसी वज़ा से हुआ कनफ्यूज हो जाते हैं और कई बार अपने आपको भारी नुकसान भी पहुचा देते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं नमबर तीम पर आर्चर फिस दोस्तो होली के मौसम में आप सभी ने तो पिछकारी से रंग खेले ही होंगे लेकिन इसे मचली के तोर पर हतियार के रूप में देखा जाता है दोस्तो आर्चर नाम की मचली अपने मूँ से पिछकारी छोड़कर कीडो मकोडो का सिकार करती है सबसे पहरे तो यह मचली पानी में तरकर अपने सिकार को डूड़ती है और फिर उसके बाद जब उसे सिकार दिख जाता है फिर वह मुँ से तेथ धार छोड़कर सिकार को नीचे गिरा देती है और उसे वह अपना भोजन बना लेती है नंबर चार पर स्कोर्पियन फ्लाई दोस्तो इसकी पूंच देखकर आपको बिच्चु लग रहा होगा लेकिन यह बिच्चु नहीं है और यह फ्लाई किसी भी दूसरे कीडो को नुकसान नहीं पहुचाती है यह फूला और पौदे के उपर रहती है सबसे अच्छी बात यह है कि यह मरे हुए कीडो को अपना सिकार बनाती है हाला कि कोई अगर इन पर हमला करने की कोशिस करे तो तभी यह अपने डंको को काम में लेती है नमबर पांच पर एक्टिनो सोमा दोस्तो यह जीव बहुत ही ज़्यादा चलाँक है लेकिन दोस्तों मा आपको जनकारी के लिए बता दू कि यह मकडी के परजातिका है और इस जीव को 1883 में खोजा गया था और यह जीव दुनिया में सिर्फ दो ही जगां पाये जाते हैं वह जगा अर्जय टिना और कोलंबिया है और यह जीव देखने में कापी जीव लगते हैं और इसलिए कोई भी जानवर इनके नज़ीक नहीं आना चाहता है और यह जीव अकेला रहना पसंद करते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज और कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके जरूर बताना दोस्तों यह आप चाह रहे हैं कि मैं इसका दूसरा पार्ट लेकर आहूं तो कॉमेंट सेक्षन में पार्ट टू जरूर लिखना दोस्तों ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब जरूर करना तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद